इस विधान सभा की अगर बात करेंगे तो पिछला जो विधान सभा चुनाओ रहा यहां से आपके परिवार के जो आपकी पत्नी है वो चुनाओ यहां पर उनने जीता इसके बात में एक चर्चा का विशे बना लगातार सोचल मीडिया मेंस्ट्रिम की मीडिया पर आपके तम के से आप अपना जीवन अभी पिस्ट चुनावी दोरान में बिता रहे हैं अब वो नहीं समझ पर अन्मम जा रहे हैं कांगरस ने कोशिच के हमको कि उन्सको कांगर्स में ले लिया है हमने उनको माना किया था कि कॉंग्रस पार्टी मत जो हो उस लिए कि नहीं है कांग्रेस के लोग जो कहते हैं वो करते नहीं और कई बार उनका बेनाकाब हो चुका है कहां लड़ते हैं लोगों के लड़ाई कांग्रेस पार्टी साथ जैबि मैहू परागमेंद्र आप देख रहे हैं नैशनल जौपाल जिस तरीके से 19 तारीक का इंतजार तमाम राजनेतिक पार्टीयों के प्रत्याशियों को है कि आखिर 19 तारीक को जो लगातारे कलंबे समय से लोग सबाचुनाओ को लेकर वोटों की अपील करते वे जो में अब कई ऐसी लोग सबाच सीट है जहाँ पर बस पा एक त्रिकोनियों मुकाबले के तोर पर देखे जा रही है हमार साथ में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी है बालागाट और शिवनी लोग सबाच छेतर से कंकर मुजारे जी सांसद रह चुके है एक लंबे स से किस तरीके से मैदान में देख रहे है और अब लोगों के बीच में जाकर क्या कुछ अभी प्रतिक्री है सर लंबे समय से एक चुनाओ का प्रचार चल रहा है शुरू हो चुका है 19 तारिक नस्दीक है लोगों के बीच में जाने जाने के बाद में क्या कुछ उनका प्रत पर लग बग तीस साल से भारती जनता पार्टी यहां चुनाव जीत रही है। छे एलक्षन जीत चुकी है लोकसभा का बालहार्ट में। और कुछ नहीं कर रही है। और कॉंग्रेस पार्टी जो है वो उनका बी टीम की रूप में काम करती है। बाज़पा की। और अभी इस चुनाव में यही हो है। जो कॉंग्रेस को उमीदवार है। बिलकुल नकाविल है। और बहुत कम जोड। तो इससे साब लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी यहां पर भारती जनता पार्टी से मिलकर काम कर रही है। मिलकर चुनाव लड़ रही है। तो उनके पाद शेव उमीदवार थे। जिससे बहुत बहुत बहतर थे। उनको उन टिकेट ने दिया। लोग समझ गया है कि बीजेपी कॉंग्रेस कि साट गाथ है। देखिए कॉंग्रेस पार्टी में कोई समझ नहीं है और वो जो लोग लोग बोल रहे हैं यहां पर अपर अपर लोग है इस परस्त यह देखिए कि वो जो मिदवार उनका जो है वो उसे कुछ जानता पैचानता भी नहीं है और वो खुदी बोल चुके हैं कि मेरी कुछ सुनता नहीं जला पंचायत में और कोई मेरी मानता नहीं है तो खुदी बोल चुके हैं वो अपना घर निखाली करा पा रहे हैं जहां उनको रहना है बीजेपी का पूर मंत्री वहां पर रह रहा है जला पंचायत दश के घर में तो साटगाट किसकी है बीजेपी कॉंग्रेस की है ना साफ साफ दो साल में अपना घर नहीं ले पा रहे हूं तो वह ऐसी बातें कर रहे हैं एक दम जो बिलकुर जिसमें कोई प्रमाड ही नहीं कुछ दम ही नहीं बचकानी बात इसको बोल सकते हैं लंबे समय से बीजेपी इस लोकसभा छेतर में कहने की चुनाव जीत रही है ऐसे कौन से मुद्दे है जिन मुद्दों को लेकर आप लोगों के बीच में जा रहे है और उनका समस्या का समाधा नाम कर रहे हैं सबसे बड़ा मुद्द आजो देश का मुद्द यह है लोग तंत्र बचाने का मुद्द है समी धान को बचाने का मुद्द है फिर बेरुजगारी है बच्चिचार है महंगाई है कि ये बड़े मुद्धे हैं किसानों की फसल का समर्तनमुल कम से कम MSP लगू कहां कर रहे हैं जब गुजरात के मुखमंती थे तब उन्होंने कहा था सरकार उसमें कांगर्स की थी मनमान सिंग की चौदा के पहले उन्होंने कहा तब है कि सभी नतना आयोग की रिपोर्ट को किसानों को समर्तनमूल देंगे लेकिंगे 10 साल में उन्होंने क्या किया कुछ भी नहीं किसान उसके लिए धरना दे रहा है अंदर्न कर रहे गिली बόडर रपτα साथ ससक्रा किसानों की प्री रथू हो गई तक मिलने तक नहीं है मिलने नहीं खें एक बाच्चित की बाद तो दूर है तो यह मुद्दा बड़ा मुद्दा है फिर उनने का तभी मद्धब्रेज के चुना में का था तीन हार एक सुर रुपए हम प्रतिकुंदे धान का समझतर मुल देंगे क्यों का देंगे 27 रुपए और ग्यास की जो टंकी है उसको हम सार चार सुर रुपए मुल प्रतिक चार मेने निकल के सरकार बनने के बाद के घोषणा पत्र में है वचन पत्र में है अग्या उसको नहीं कर पा रहे तो यह बड़े मुद्धे हैं जनतमें इसको लेकर गए और कांगरेज भी खामों से इस पर कांगरेज जनतम जाके बढ़ेगा यह किया था तो यह बाहर बोल रहे हैं आप बस तो आपके 63 एमेल हैं तो आप इसको ले कि आपने कोई कोश्चन लगाया है कि कोई कोई कॉछ तो लगाना था हूँ लड़ना था उसमें हम लोगा ने जो है इस पर बकाइदा इस मामले को लेकर धान के समुर्थ मुल्क के लेकर बपाल में बिदा सबसे बड़ा मुद्दा इस वकत वो लेकर चल रही है राममंदिर का मुद्दा जो कॉंग्रेस से नहीं हो पाया वो बीजेपी ने करके दिखाई है और बड़े पैमाने पर इसी मुद्दे को अब दिल से लगा चुका है बिलकुल यह बात गलत है और भी से ने कुछ दिल से लगाए नहीं है यह भारती जंदा प्रचार कर रही है जूटा और राममंदिर उन्होंने कुछ बनाए नहीं है जंता ने अपना पैसा इखटे किया उन्होंने बना लिया मंगर पूरा कहां बन पाया भी अब जो दूरा है लेकिन भाजापा ने उसको जल्दी उसका मंदिर का भूविंग पूजा आपको उद्गाटन कर दिया मंदिर तो अधूरा ही पड़ा हुआ है भी कहां बन पाया और चुनाओ को देखके उन्होंने जल्दी जल्दी में किया ही और रामंदिर अगर बन बीज गया तो उससे जंता को क्या लेना देना है उनको बीज लें चाहिए उनको महिंगाई कम होना उनको रोजगार होना के साल को MSP ज़ी है बार स्वार खतम होना चाहिए तो रामंदिर बन क्या है राममंदिर जो है धर्म जो है वो जीने का एक माद्य हमें कैसे रहना और किस जीना आए किस धर्म को मानना है सब к अलग अलग है जाजिती उससे अलग है तो लोग बता रहे हैं कि हमने राम को लाया है अब बहुत ही मुर्ख लोग है बीजबी जो बड़ी नेता है राम को को ला सकता है एक बार राम को बोलते है भगवान भी है अब भगवान को लेके आ रहे हैं तब आ रहे हो यह तो बहुत अजीब लगती बात आपके अपने बयान में अभी आपने बताया कि सविधान को बचाने की बात है लेकिन सविधान को बचाने के लिए कि लंबे समय से कॉंग्रेस ये कह रही है कि हम सविधान को बचाएंगे बस्पा के पास में एक जमीनिस्तर पर चर्चा चल रही कि काबिलियत नहीं है बस्पा सविधान बचा पाई क्योंकि अपने बल्बूते पर अखेले लड़ रही है कांग्रेस ने कभी कंभी है différent कि पर यह कोषि नोग की ने किसे कोषित कि लिए और कि लाय कांग्रेस्तर पार्टी यह कभी सअब इसको लेकर को आंजुरन किया उन्होंने कोच एक दिना आज राश्ट के लिए खड़े हो जाओं हर सहर में हर सेहर में सभाय हो जाया है और की लिए बात करते दोना मिले हुए है लोग है यह टो इधियास है सर वो कह रहे हैं कि छलिए इधियास में हमारा साथ जो गलतिया हुई है आप वो देह नहीं दो रहे हैं दर्ती पर कुछ नहीं हो रहा है क्या बालाड में लोक सबाख सुनी बालाड के चिनाओं में अब देख़ लेजी राहूल गान्दी क्या बोल रहे थे हम जाती जन्गन ना कराएंगे और पिश्रों को हम अरिशन देंगे और दबे लोग जो हैं उनको अरिशन दें पांच याऱ मुस्किल से कि और कांग्रेस के पास कोई पिश्रा आदमी नहीं है क्या इसको टिकेट दे जुट बोल रहे हैं एक कि यूझ रहे हैं इसको लेकर क्या कहना चाहिए तो यही कह रही है कि कॉण्ग्रेस ही भारति सविधन बचा पर है यह जंता कोई नहीं कर रहें उनके कॉछ रुक्रणि对 काउंड़ु गुश्ण कर सकती कि हाइं इंड्या करन बाना रक्रवा method anymore सब्सक्राइब करेंगे तो पिछला जो विधान सबा चुनाओ रहा यहां से आपके परिवार के जो आपकी पत्नी है वो चुनाओ यहां पर उनने जीता उसके बाद में एक चर्चा का विशे बना लगातार सोशल मीडिया मेंस्ट्रिम की मीडिया पर आपके तमाम तस्विर वाइरल हुई कि आप घर को छोड़ कर जिस तरीके से आप अपना जीवन अभी इस चुनाओ दोरान में विता रहे हैं क्या कुछ कहना चाहेंगी क्यूं ये चीजे संबह हो पाई है और किस तरीके से आप ये पूरे के पूरे चीजों का अपने हैंडल कि देखिए हैं कांग्रेस से जोरू जीती हैं उचनाओ कांग्रेस का उसमें कुछ नहीं है सारा हमारा उसमें मैनत है जो हम इन तक संगर्ट करते रहे हैं लड़ते रहे हैं कोई में कौशिग कांग्रस में ले लिया हमने उनके मना किया था कि क्सथमें कि आयू मना किया था हैं क्वार्ट इमन बूंत हैं इस्ट्मेंट येह था क्या करण abnormal क्यूं किया था ये कॉंग्रेश की बिचाड़ा से हम अलग है我們的 कि लोग जो कहते हैं वो करते नहीं और कई बार उनका चेहला जो यह बेनकाब हो चुका है कई बार की कहां लटते यह लोगी क्यांकर फैर आज देखिए कि बालाएं जिले में और पूरा राज चल रहा है, जंगल के राज चल रहा है, यहां फर जी इंकाउंटर हो रहे हैं, आदिवाजी किसान को नक्सली बोलके उनको गोली मार कहते किजिए, किसान को, और नक्सलाइट को भी अगर मारे इंकाउंटर हो रहा है, उसमें मारे जा रहे हैं, हमें कुछ नहीं कहना है यर नक्सवाइट पुलिस नक्सवाइट को मांधर क कर्या है लेकिन ज़र इंकाउंटर के वो पकेल करके और पाड़ी पर लिया करके गोली मार रहे हैं उस पे एनाम ले रहे हैं मुख्वनती आके उनको इनाम दे रहे हैं पदानमंति उनकी तारीप कर रहे हैं, मगर कॉंग्रेस कुछ नहीं कर रही है, एक बार भी उनका पार्लेमिन में कोई कुछ उठा है, सुना कभी आप लोग आने कि पार्लेमिन में कोई ये संट्रल कभी समझता है, कभी उठा है कोई, राजबेन उठा कभी, कॉंग्रेस नहीं राजबेन उठा ही, अभी कम से कम पांस साल में बीस लोगों को फर्जिन काउंटरमून की हत्या किये, उसने लड़किया हैं, आदमी हैं, और हमने अप्रूब किया है, कोट में भी जाके गाउं के लोगों ने अपने बयान दिये हैं, मेश्टर जांच में, कहा कि मेरे घर से पकड़ा, रसी में हाथ बांदा, और पालिब लिया कि उसको हच्चा कर दी माल के, और क्या चीज़ से जादा, फिर भी सरकारवाणी नाम दे रही है, कांग्रेस चुपचाप बैटी है, हमने सब जाएका उठा दिये माम दे का, पिर सब कांग्रेस की नजर में भी आ गया है, यहां उसके विधायक है, जहां पर ज्यादा बोरह है, वहां पर एकस्ट यह वुज़ करके उनका विधायक है कांग्रेस का, कुछ नहीं बोल रहे हूं, कभी आवाज नहीं की, हमने को समझाए भी तरह एक बार मिले थे, तो मने का आप राश्पती के पाद जाओ, क्या पांदो, मैं साथ में चलता हूं, राजपल को बोलो, राजपल आदिवासी मत प्रेस का, राजपती का, कुछ नहीं है — लेकि दोनो एक हुए हूं, बीजेपीं बीजेपी 400 पार का जो नारा लगा रही है, लिजएपी शिरही स्लोकसवासीट से, बाालागट सियुनी से, बीजेपी कहने के एक मजबूति से लड़ रही है और जीत रही है, क्या लगता है इस बार भी ऐसा कुछ होगा या फिर झो है सब्दलते वा नजर है जो नारा लगा एक वह बेकार की बाते कर रही है पिसे तो पिर मैंने कोन पे सक होता है कि पहले सुछन ह्टनम प्रे जो फित कर लिया है सेट कर लिया है तो कैसे बोल रहे हैं कि चार सो पार इतना बीजेपी का ये हालत नहीं है कि चार सो पार कर ले बतबुरी स्थिति में बीजेपी है क्या कर दिया बीजेपी ने कौन सा काम कर दिया आज़ देश की हालत बहुत खराब है कर्ज में भारत दूबा हुआ है और जब चौदा प्रधाल मंत्री के कारकाल में आजादी के बाद साट साल में पच्पन लाग करोल का कर्ज था अभी कर्ज हो गया है दस साल में ही दो सो इक्षिस लाग करोल का कर्ज हो गया है किया बीजेपी कर रही है ते टेंट घरी लाग के र होग पाति हिए व्यपय यह श craft अभी कर्ज हों का उनका इंब हमारी तो सा किया थाक आकना पलता है कि सब से ताकत देता देश को उस और इक कर आप स्कारण में कर रहा है कि यरी ब्हेर को किसा समझ दारी नहीं को समझ अकल नहीं है व mache कुछ भी जानते हो जबरन बैठे वेह दर्म के नाम पर ब्रुकु बना के लोगों मों च starch बेंग भी बोल एक तरफ हम थे कि हमने काम अच्छा है और देश को बहुत आगे ले जा रहे हैं हम विकास के ओर बढ़ रहे हैं हम तमाम बाते कर रहे हैं अब यह आपको मालू है ना खोसाली के मामले में भारत दुनिया में नीचे से नीचे से दूसरे नमबर पर है नीचे से दूसरे नमबर सबसे नीचे में अपकोन अफगानिस कि ते चाहब कर रहें हैं। आपी U.S. और रासन नहीं मैंने भरदें देश स्वाइशा। प्रजान मंत्री को एक मिनट भी कुर्सी पे बैठने का दिकार नहीं है, एक मिनट भी, और खुद ही बोल रहे हैं इस बात को, और कुर्सी पे बैठे हैं, उनको शर्वाना जीए, क्यों बैठे कुर्सी पर आप, जब देश का नागरीक जो एक 5 किरो रासन में मैंने बर काम क प्रजान मंत्री की पहनता है, और प्रजान मंत्री ग्याराग का शूट पहनता है, अब मुझा जार कर रहे है, कितने बैठे करोल कावयज ले रहा है, और 4idents荷र ढरेस बदल रहे हैं, दिन भर में, सरमाती है उनको जरावी किस देश के प्रदामनती हो उनकी हालत तो देखो आप पहले अगर जिस तरीके से आपकी जो दावेदिरी की इस लोकषबा शेतर मैं देखे जा रही है इसी आधार पर अगर अनुमानों के अनुसार आ फिर कहें नतीजह के आधार पर यह सीट अगर लग सकते हैं, जहां रोजगार मिलें, ऊसके लिए काम करेंगे हम, और किशानों के लेए लटाई लडएंगे, मेस्टी को लेकर के, बेज़ंगारों के ले आवाज उठाएंगे, परलिमेंट अंदर, बालान हाट के अंदर जो इससरी थी है, तो उसको बदलेंगे कि हाँ कानुन का राज चले यहां इस तरह का जंगल राज नी चले यहां रिश्वत कोरी भी बहुत है, कमिशिन कोरी भूत है, इसको भी खतम करेंगे हैं हमने कह दिया है कि सरकार चाहिए जो भी बने जिसकी भी अगर हम चुनके गए बस पाके हाथी के उपर दिल्ली में गए हैं तो सरकार समझ लिजी कि जनता की सरकार है और हम कभी ने बोलने हैं किसी को कि मेरी सरकार नहीं हैं पैसा नहीं हैं मैं ये काम नहीं कर सकता मैंने बोल दिया मैं सब काम कर दूँगा आपका मुझे पता है कहा पर लाद मारना है, कहां से पैसे निकालना है और फिर लाद तो हातिका है बज़नदार टाकत वारा मुझे मालू में मुझे मालू में एक बाद टाकत है, मुझे पता है कौन सी नसा आपकी दबाना है कहां गर्दन पकड़ना आपकी कि ने ने का सब काम कर दूँगा, मैं चोटा बड़ा सब काम, जो भी डाओगे, मैं सब कर दूँगा, कहीं भी फरक नहीं आएगा, रेल के माल में ने बोल दिया है कि रेल के फेरे यहां पर प्रसंजर रेल के फेरे बढ़ना चाहिए मालगाड़ियां बहुत चल रही है मालगाड़ियां नहीं होना हमको पुझी पत्यों को काम जादा नहीं होना यहां पर फ्लाइब वार बनना चाहिए यहां अब एक करणि की जो है बादा जिले महाता का फीछ तक के एक रेल गडाडी चलनी चीए ब्राड ग्याज का लाइन टलना चाहिए ये काम उन्हे करने का बोल दिये अम इसको पांच सल के अंदर ही कर देंगे कोई काम करने के लिए हमको अगर लगा कि इस काम करने के लिए हमको जेल जाना पड़ेगा तो हम जेल भी जाएंगे लिए कुस काम को करेंगे हम जेल जाना पड़े जाएंगे मैं काम करेंगे उसको मुझे लगा कि नहीं मुझे जेल दाना पड़ेगा जाओंगा हमें इस जन्ता से सब में वादा किया है खुले हम मंचों से सब बात साफ साफ कर दी हमने अब लोगों न हमारी बात पर फरसा भी कि वो जानते हैं कि जो बोलते हैं करते हैं अरे सम्कर चुके हैं बिल्कुर अपनी बालागाट और शिवनी लोकसभा छेतर की तमाम मद्दाताओं से अपील के तोर पर क्या कुछ कहना जाएं मद्दाताओं से मेरी बिनमर परील है कि मुझे आप सयोग करो मुझे आप समर्चन दो मुझे अपना आशिरवाद दो एक बार हाथी को लोकसभा में मुझे बना कर भेजो हाथी आपके आवाज उठाएगा हाथी आपके लिए सब काम करेगा हाथ आपके साथ ही है और एक बार माक ut कहीं पर आपको दोका नहीं होगा यूसर मुझे ने का गैरंटी दी ये गैरंटी, वो गैरंटी सारे गैरंटी जूटी है अब वही काम कांеловिस बोलं रही हम भी गारंटी तेर हैं, वो भी नकटल कर रहे हैं. कोब它 से मैं बोला कि काम, हम भी किरेंटी दे-रे तो को अलग बात नहीं कर रहे हैं मूली महीं हुद कर रहे हैं, हमने का लिबन के भादा करते हैं, शुर्षान का कि सानों को 31्रुप क्योंकि वादा खेरा हुण ने वचन है गोशना पत्र है हम पकड़ के दिला देंगे उसमें कॉछ ने की इस पर हम दिलाएंगे बसपा यह कहती है कि चुनाव के दोरान हम किसी भी तरीके का गोशना पत्र जारी नहीं करते क्योंकि इस देश का भारते सविदानी हमारा गोशना पत्र है और उसी को लेकर आखरी जो हमने महाँ पर चर्चा बात्चित की है बालागाट शिवनी लोकसबा छेतर के बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी कंकर मुजारे जी से हमने बात्चित करने की कोशिश की है कि इस चुनावी दोरान किस तरीके से लोगों के बीच जाकर उन प्रतिक्रिया क्या है और आप अगर बालागाट और इस सिवनी लोकसबा छेतर से तालोकात रखते है तो आपकी प्रतिक्रिया और इस पूरी की बात्चित को लेकर आपकी राय हमें लिख कर ज़रू बता है बने रहे हैं नैशनल चौपाल के साथ मिलते नए वीडियो में तब तक के लिए जैभीम जैभारत नैशनल चौपाल लगातार मनुवादी ताक्तों के खिलाफ काम कर रहा है और काम करते रहेगा बहुजन समाज से जुड़े और उसके अंदोलन से जुड़े हर खबरों को आप तक पहुँचाते रहेगा लेकिन हमारे साधन संसाधन की क हम इस लड़ाई में कमजोर हो रहे हैं आप तमाम साथियों से हम अनुरोद करते हैं कि नैशनल चौपाल को बचाईए हमें आर्थिक सहयोग करें और हमें मजबूती प्रदान करें जैभीम जैभारत